हेलो गाइस, नमस्कार। फिर से मैं RAKSHA ACADEMY की प्लेटफॉर्म पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे प्राकृतिक संख्याएँ और प्राकृतिक संख्याओं के साथ पूर्ण संख्याओं के बारे में। पिछली क्लास में हमने ये जाना था कि संख्याएँ क्या होती हैं और संख्याओं को कितने प्रकार से वर्गीकृत किया गया है। एक बेसिक ओवरव्यू या ये कह लें कि एक हमने जो नॉर्मल ओवरव्यू होता है उसके बारे में जाना था। प्लस उसके अलावा हमने ये देखा था कि अगर संख्याओं से हमारा तीन नंबर या फाइव मार्क्स का या फिर इलेवन मार्क्स का क्वेश्चन बनता है तो उस क्वेश्चन को हम किस प्रकार से सॉल्व करते हैं, इस पर भी हमने विचार किया था। आज हम उसी क्लास से आगे बढ़ते हैं और संख्याओं के प्रकार के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हमारे सामने क्या है, संख्याओं का पहला प्रकार है प्राकृतिक संख्या। प्राकृतिक संख्या नेचुरल नंबर। तो मैंने पिछली क्लास में आपको बताया था कि नेचुरल नंबर तो हम उन संख्याओं को कहते हैं जिनकी उत्पत्ति हम क्या मानते हैं, प्रकृति से मानते हैं, मतलब जिन्हें हमने खोजा नहीं है, जिन्हें हमने बनाया है। और जो भी चीजें हम खोजते नहीं हैं, बनाते हैं, वो हम क्या मान लेते हैं, प्रकृति से मान लिया। जैसे लोगों को तो ये एक अवधारणा चली आ रही थी, तो हमने क्या कहा, प्राकृतिक संख्याओं को एक दो तीन चार पाँच नौ इसी से हमने माना। और ये जो संख्याएँ हैं ये क्या कहलाई, आपकी प्राकृतिक संख्याएँ कहलाई। तो अब सवाल ये उठता है कि यदि पेपर में आपसे ये पूछ लिया जाए कि प्राकृतिक संख्या क्या है, प्राकृतिक संख्या क्या है, तो अब ये तो आपको पता है, तो आप वहाँ पर ये तो लिखकर नहीं आओगे कि प्रकृति से प्राप्त संख्याएँ प्राकृतिक संख्याएँ हैं। तो वहाँ पर हमें इसकी एक प्रॉपर डेफिनेशन देनी पड़ेगी। और अगर हम प्रॉपर डेफिनेशन की बात करते हैं कि प्राकृतिक संख्या क्या है और ये आपका थ्री मार्क में आ जाए, तो आप इसकी डेफिनेशन क्या दोगे, बताओ क्या लिखोगे प्राकृतिक संख्याओं में? What is the natural number, ये तो लिख के नहीं आओगे, ये आपका सही नहीं है कि प्रकृति से प्राप्त संख्याएँ प्राकृतिक संख्याएँ कहलाती हैं। तब भी वो आंसर में वो एक्साइटमेंट या ये कह लो कि वो अट्रैक्शन नहीं आ रहा जिससे आपको एग्जामिनर पूरे थ्री मार्क्स दे दे। देखो क्या लिखोगे, प्राकृतिक संख्याएँ गणन के लिए के लिए उपयुक्त सांकेतिक चिन्ह।
गणन के लिए उपयुक्त सांकेतिक चिन्ह प्राकृतिक संख्याएँ कहलाती। क्यों? क्योंकि हमने जब इसकी उत्पत्ति की, अब मैं बात वही कह रहा हूँ, प्रकृति से प्राप्त संख्याएँ, पर प्रकृति से जो संख्याएँ हमने प्राप्त की उनका हम उपयोग क्यों कर रहे थे? गणना करने के लिए ना, प्रत्यक्ष वस्तुओं की गणना करेंगे वही तो है। तो आप प्रत्यक्ष वस्तुओं की गणना करने के लिए प्रकृति से प्राप्त संख्याओं को हमने क्या एक लाइन में दे दिया, गणन, मतलब गिनने के लिए उपयुक्त सांकेतिक चिन्ह क्या कहलाया आपका, प्राकृतिक संख्याएँ कहलाई। और प्राकृतिक संख्याएँ यदि गिनने के लिए कहलाई तो इस पे अपन उदाहरण दे सकते हो एक दो तीन चार पांच, लेकिन फिर भी आपकी ये पूरा थ्री मार्कर का कंप्लीट नहीं हुआ, क्योंकि अभी इसमें पूरे बीस शब्द थोड़ी हुए हैं, क्या हुए हैं? नहीं। तो फिर आप इसमें एक लाइन और जोड़ दो, इसे एन से प्रदर्शित करते हैं, इसे एन से प्रदर्शित करते हैं। अब आपका ये थ्री मार्कर कंप्लीट हो गया। अब आपका ये कंप्लीट है कि गणन के लिए उपयुक्त सांकेतिक चिन्ह, पहली बात। दूसरी बात, नंबर सेट बना दो, एन बराबर one two three four five infinite तक। तीसरा, इसे एन से प्रदर्शित करते हैं, आपका थ्री मार्कर कंप्लीट, तीन लाइन में। और यही आपकी एक प्रॉपर डेफिनेशन होगी। आप ये नहीं बताओगे वहां पे प्रकृति से प्राप्त संख्या, वो आपके समझने के लिए थी कि मानव का जब विकास हुआ तो मानव ने कुछ संख्याओं को क्या किया, जन्म दिया, उन संख्याओं को जन्म दिया तो उन्होंने उसको क्या मान लिया, प्रकृति से प्राप्त संख्याएं मान ली, है ना। और यही सारी चीजें, तो आपकी जो प्रॉपर डेफिनेशन होगी वो ये होगी, इसे नोट डाउन कर लेना। हम्म, प्रकृति संख्या, फिर गणना के लिए, गणन के लिए उपयुक्त सांकेतिक चिन्ह, इसे एन से प्रदर्शित करते हैं और एन बराबर दिस. लिख लो, ये चीजें लिखते जाना प्राकृतिक संख्याओं की, ये थ्री मार्कर्स आपके यहीं से तैयार होंगे, मेरे नोट्स में नहीं मिलेंगे, मेरे नोट्स में पूरी थ्योरी मिल जाएगी, वो नोट्स ही डेवलप हो रहे हैं। हो गया। अब प्राकृतिक संख्याओं की उत्पत्ति मानी गई एक से नौ तक, लेकिन उसके बाद हमने ग्यारह बनाया, बारह बनाया, तो हमने प्राकृतिक संख्याओं का यूज़ करके ही तो ग्यारह, बारह, तेरह बनाया है, तो वो भी तो प्राकृतिक संख्याओं में ही काउंट होंगी। इसलिए जन्म हमने सिर्फ़ एक से नौ तक का ही दिया, पर एक से नौ तक को मिलाकर फिर हमने और भी संख्याएँ बनाई, तो वो संख्याएँ भी क्या है, जब तक उसमें शून्य ऐड नहीं हो रहा है तब तक वो संख्याएँ प्राकृतिक है। जैसे ही वो संख्याओं के साथ अब शून्य का भी जुड़ जाएगा, शून्य का भी एक वर्ग जुड़ जाएगा, तो वो क्या हो जाएँगी, पूर्ण संख्या में। अब सांख्य जो आपकी प्राकृतिक संख्याएँ थी, तो प्राकृतिक संख्याओं का पहला जो दो गुण होता है वो गुण क्या होता है? अब प्राकृतिक संख्याओं का पहला गुण दो चीज़ें होती हैं प्राकृतिक संख्याओं में, एक होती है परिवर्ती और एक होती है पूर्ववर्ती। हाँ, अब ये प्राकृतिक संख्याओं को दो विशेषताएँ इनमें बहुत ज़्यादा होती हैं, एक होती है परवर्ती और एक होती है पूर्ववर्ती। क्या ये विशेषताएँ हैं प्राकृतिक संख्याओं की विशेषताएँ मानोगे, परवर्ती और पूर्ववर्ती। अब प्राकृतिक संख्याओं की जो परवर्ती या पूर्ववर्ती है, पूर्ववर्ती मतलब क्या होता है, पहले, तो पहले होता है तो प्रेडेसर्स, लेकिन परिवर्ती मतलब आगे की तरफ़, परि, परि मतलब क्या हो जाता है, आगे बढ़ना, और आगे बढ़ना तो ये क्या हो गए, सक्सेसर्स हो गए। अब किसी भी दो संख्याओं का जो सक्सेसर्स होते हैं या प्रेडेसर्स होते हैं, ये डिफाइन किसमें होते हैं, संख्या रेखा पे डिफाइन होते हैं। अब प्रेडेसर्स या सक्सेसर्स जो डिफाइन होते हैं पूर्ववर्ती या परिवर्ती होती है। अब पूर्ववर्ती मतलब पहले, और जब आप पहले जाओगे तो एक स्टेप पहले जाओगे, लेकिन जब आप आगे बढ़ोगे तो एक स्टेप क्या करोगे, आप आगे बढ़ोगे। मतलब यदि आप संख्या रेखा पे ज़ीरो को भूल जाओ, अभी one two three four five six पे चलते हो तो एक स्टेप आगे जाओगे मतलब प्लस वन, अगली स्टेप आगे जाओगे तो प्लस वन, अगली स्टेप आगे जाओगे तो प्लस वन, अगली स्टेप आगे जाओगे तो प्लस वन। तो ये क्या कहलाया, ये संख्याओं का क्या कहलाया, परिवर्ती कहलाया। और जब आप इसमें एक कदम पीछे जाओ, जैसे छह से एक कदम पीछे जाओ माइनस वन, फिर एक कदम पीछे गए माइनस वन, फिर एक कदम पीछे गए माइनस वन, फिर एक कदम पीछे गए माइनस वन, फिर माइनस वन, तो ये क्या हो जाएगा आपका, पूर्ववर्ती हो जाएगा पहला। तो ये जो कॉन्सेप्ट था ये आपका क्या था, पूर्ववर्ती और परवर्ती का एक कॉन्सेप्ट बना। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि प्राकृतिक संख्या में यदि हम एक जोड़ते हैं तो परिवर्ती के लिए क्या बोल सकते हो, प्राकृतिक संख्या में संख्या में एक जोड़ना या एक कदम आगे बढ़ना। और पूर्ववर्ती को क्या बोल सकते हो? प्राकृतिक संख्या में एक घटाना। तो देखो, अब एक आपका पूर्ववर्ती परिवर्ती तो है, लेकिन क्या एक से पीछे जा सकते हो? जा सकते हो? एक से पीछे जा सकते हो? पक्का? एक से आप माइनस वन करोगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा? ज़ीरो। पर क्या ज़ीरो प्राकृतिक संख्या है? यहाँ पे तो हम पूर्ववर्ती और परिवर्ती की बात करें प्राकृतिक संख्याओं में। क्या ज़ीरो प्राकृतिक संख्याएँ हैं? तो यहाँ से हमारा ये निष्कर्ष निकल कर आया कि एक का पूर्ववर्ती नहीं होता है। मतलब एक सिर्फ़ परिवर्ती का कॉन्सेप्ट पूरा करता है, पूर्ववर्ती का कॉन्सेप्ट या नियमों को पालित नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? क्योंकि अगर एक में आप माइनस वन जोड़ोगे तो यहाँ पे ज़ीरो आएगा और ये ज़ीरो तो अपना प्राकृतिक संख्या तो नहीं है, ये ज़ीरो तो अपनी पूर्ण संख्या है ना, तो फिर इस ज़ीरो की तो कहानी तो खत्म ही हो गई है। आज अगर ये ज़ीरो की कहानी खत्म हो चुकी है, मतलब एक का पूर्ववर्ती नहीं होता है। समझ में आया? एक का पूर्ववर्ती नहीं होता है। और क्या चीज इससे दिक्कत देखकर समझ में आ रही है? इससे इस टेबल को पूर्ववर्ती और परिवर्ती को देखकर आपको और क्या चीजें समझ में आ रही हैं? पर एक चीज यहाँ पे ध्यान रखना कि पूर्ववर्ती नहीं है पर एक परिवर्ती है। क्यों है परिवर्ती? एक में एक जोड़ने पे दो मिलता है और दो एक प्राकृतिक संख्या है, मतलब एक पूर्ववर्ती और परवर्ती में सीधा सीधा याद रखो कि यदि हम एक नेचुरल नंबर में एक जोड़ें तो जो हमें रिजल्ट मिलेगा आर, वो भी एक प्राकृतिक संख्या होनी चाहिए। यदि मैं एक में किसी में नेचुरल नंबर में एक घटाता हूं और मुझे एक रिजल्ट मिलता है तो वो भी क्या होना चाहिए? प्राकृतिक संख्या होनी चाहिए। अगर ये कॉन्सेप्ट क्लियर है, अगर ये रूल्स फॉलो करता है तो वो संख्या पूर्ववर्ती और परिवर्ती होगी। आपको पेपर में क्वेश्चन ऐसा दे देगा, क्या तीन परिवर्ती या पूर्ववर्ती है? तीन परिवर्ती या पूर्ववर्ती है, तो आपको वहां पे डिफाइन करना है। तो आप क्या करोगे, तीन कैसे समझाओगे? जैसे आपके सामने अगर एक क्वेश्चन आ जाए, क्वेश्चन ये आए कि क्या तीन पूर्ववर्ती तथा परिवर्ती है, स्पष्ट कीजिए।
क्या हटा दो यहाँ से, तीन पूर्ववर्ती और परिवर्ती है, स्पष्ट कीजिए। आपके सामने ये क्वेश्चन आ जाए, आप इसको तीन मार्कर में आपको ये आ जाए और आपको सॉल्व करना है, क्या करोगे आप? सीधे सीधे क्या इसका आंसर दोगे? इसका आंसर क्या होगा कि तीन, सीधे लिखो n बराबर थ्री प्राकृतिक संख्या, क्योंकि प्राकृतिक संख्या का डिनोशन n होता है। अब n बराबर थ्री है तो पूर्ववर्ती n plus one equal to पूर्ववर्ती मतलब n minus one, n minus one मतलब थ्री माइनस वन बराबर टू प्राकृतिक संख्या। परिवर्ती, अगली लाइन में बोला परिवर्ती n plus one three plus one बराबर फोर प्राकृतिक संख्या। हाँ तीन की बात हो रही है ना, परिवर्ती पूर्ववर्ती में प्लस और माइनस होगा, हाँ है, बस आपका थ्री मार्कर कंप्लीट। ऐसा क्वेश्चन भी एनसीईआरटी में दिया गया है और ऐसा क्वेश्चन भी आपके पेपर में पूछा जा सकता है, क्योंकि इस बार के जो 2019 था उसमें एनसीईआरटी से क्वेश्चंस उठाए गए थे। अब मैथ अगर सेपरेट किया गया है तो उन्हें मैथ के क्वेश्चन कहीं मिलने नहीं है, तो सीधे सीधे एनसीईआरटी उठाएंगे। तो ये ऐसा क्वेश्चन भी आपके सामने बन सकता है और आपको उसका आंसर ऐसे ही देना है। यहाँ पे कोई भी प्राकृतिक संख्या ले सकता है, यहाँ पे एक भी ले सकता है। यहाँ पे क्वेश्चन आपको ये भी बोल सकता है एक केवल परिवर्ती है, स्पष्ट कीजिए। अब इसका आंसर आप लोग लिख लेना, एक केवल परिवर्ती है, स्पष्ट कीजिए, केवल परिवर्ती है, पर आप कॉन्सेप्ट दोनों दोगे, लिखोगे ऐसे ही n बराबर वन, n बराबर वन, पूर्ववर्ती लिखोगे तो पूर्ववर्ती में आप क्या कर दोगे, पूर्ववर्ती n माइनस वन मतलब one minus one equal to zero, zero प्राकृतिक संख्या नहीं है, प्राकृतिक संख्या नहीं है। क्लियर? मतलब ये पूर्ववर्ती तो हो नहीं सकता। अब ये क्या हो जाएगा, परिवर्ती, तो परिवर्ती लिखा और परिवर्ती लिखने के बाद n बरा n बराबर n प्लस वन मतलब कि n तो वन प्लस वन बराबर टू, टू क्या है आपका प्राकृतिक संख्या। ये प्रूफ हो गया दो लाइन में, आपका एक थ्री मार्कर कंप्लीट। कॉन्सेप्ट समझ में आएंगे, चीजें आसानी से लिख लोगे। और ये लिखते जाना भाई साहब, इसमें नोट्स में नहीं है ये।
तो ये जितनी भी चीजें हैं ये नोट्स पे नहीं है, ये से आपको लिखना पड़ेगा। नोट्स में तो सिर्फ आपको थ्योरी मिलेगी, तो क्लास को देखते हुए लिखते जाना, दोनों ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों लोग। हम्म, बीस जून के बाद ये हम्म, ये है ना, पर हमें ये बताना पड़ेगा ना कि ये केवल परिवर्ती है, तो ये पूर्ववर्ती क्यों नहीं है, इसको बता दोगे तो सामने वाले को ये पता रहेगा कि हाँ इस वजह से ये सिर्फ परिवर्ती है। हो गया क्लियर? अब इसकी एक लास्ट प्रॉपर्टी बची है प्राकृतिक संख्या में, और कोई प्रॉपर्टी नहीं है। इसकी लास्ट प्रॉपर्टी क्या है कि अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाता है तो एक को यहाँ पर आप ये भी बोल सकते हो सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या। हालाँकि ये आपका मैथ का क्वेश्चन है, ये आपका थ्योरी का या कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन नहीं है, न इससे बनेगा, फिर भी आप यहाँ पर एक को ये डिफाइन कर लो कि एक क्या है आपकी प्राकृतिक संख्या। क्लियर? क्लियर हो गया। अब ये तो आपका हो गया प्राकृतिक संख्याओं में जो क्वेश्चंस क्या बन सकते हैं, तीन क्वेश्चंस बन सकते थे। पहला क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट बन सकता था, ये तीनों क्वेश्चन आप नोट डाउन करके रख लेना। पहला क्वेश्चन बन सकता था प्राकृतिक संख्याएँ क्या हैं। इसमें पहला क्वेश्चन तो ये बन सकता था, क्यों बन सकता था, क्योंकि 2017 के मेंस में ये पूछा गया है थ्री मार्कर्स में कि पूर्ण संख्याएँ क्या हैं। तो यदि वो पूर्ण संख्याओं की डेफिनेशन पूछ सकता है तो ये भी पूछ सकता है कि प्राकृतिक संख्याएँ क्या हैं। तो पहला क्वेश्चन आपका थ्री मार्कर का बन सकता है प्राकृतिक संख्याओं के लिए।
संख्या एवं संख्या हाँ तुमने संख्या को समझा, संख्या के आप प्रकार को समझोगे, परिमेय अपरिमेय तक, परिमेय संख्याओं तक, परिमेय और अपरिमेय तक, और थोड़ा सा वास्तविक और सम संख्याएँ विषम संख्याएँ इनके बारे में। उसके बाद आगे बढ़ोगे, आगे बढ़कर फिर समझोगे ये इकाई, दहाई, सैकड़ा, इकाई मापन की विधियाँ। उसके बाद फिर आप आ जाओगे न्यूमेरिकल्स में और बाकी सारी चीजों में। पर आपका जो कॉन्सेप्ट है वो कॉन्सेप्ट ऐसे ही बनेगा, संख्याएँ क्या होती है और इनसे ये क्वेश्चन उठते हैं, है ना। थ्योरी इंपॉर्टेंट है। तो पहला क्वेश्चन तो थ्री मार्कर का ये उठ सकता है, एक क्वेश्चन वहाँ बता चुका हूँ मैथ का। उसके बाद दो क्वेश्चन इस टाइप से भी उठ सकते थे, परिवर्ती और पूर्ववर्ती के, कि एक क्वेश्चन ये उठ गया कि इसमें यहाँ पर कोई भी संख्या ले सकता है, दो भी ले सकता है, तीन भी ले सकता है, चार भी ले सकता है, पाँच भी ले सकता है, कोई भी संख्या ले सकता है, पर क्वेश्चन का पैटर्न यही रहेगा और सॉल्व करने का पैटर्न भी यही रहेगा। बस यहाँ पर एन की वैल्यू बदल देना और रिजल्ट जो आए उसको डिफाइन कर देना कि वो प्राकृतिक संख्या है कि नहीं है, तो आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो एक क्वेश्चन ये बन गया और एक क्वेश्चन आपका यहाँ से ये बन सकता है एक के लिए। अब तो इससे कोई भी क्वेश्चन आएगा तो बन जाएगा। अब आ जाओ अगले उस पे चलते हैं अपन, अगले उस पे चलते हैं और अब बात करते हैं अपन पूर्ण संख्याओं की। पूर्ण संख्या, अब आपकी संख्याओं का असली खेल शुरू होता है यहाँ से, होल नंबर। अभी आपको मैंने पिछली क्लास में पूर्ण संख्याओं का एक कॉन्सेप्ट समझाया था। अब अगर मैंने वो कॉन्सेप्ट समझाया था तो पहले अपन मेंस के क्वेश्चन की बात कर लेते हैं कि पूर्ण संख्या क्या है और इस पूर्ण संख्या को कब पूछा गया था, 2017 थ्री मार्कर। तो अब आप इसको डिफाइन कीजिए, फिर हम डिफाइन करते हैं कि इस पे क्या दोगे। डिफाइन करो पूर्ण संख्याओं को, फिर हम हम डिफाइन कर देंगे। क्या डिफाइन करा तुमने? डिफाइन किया, तुमने ये बोला प्राकृतिक संख्याओं के साथ, प्राकृतिक संख्याओं के साथ शून्य को सम्मिलित करने पर, सम्मिलित करना, करने पर संख्याओं का संग्रह।
क्या कहलाएगा? पूर्ण संख्या कहलाएगा। ये तुमने कहा, तुम्हारी डेफिनेशन। पर अगर ये डेफिनेशन तुम लिखते हो तो एग्जामिनर खुश तो होगा, पर पूरे मार्क्स तो वो तब भी नहीं देगा ना तुम्हें। हमें तो ये करना है कि हमें अगर एग्जामिनर ऐसा हमारा आंसर हो कि एग्जामिनर हमें देखते ही साथ उस पर पूरे के पूरे मार्क्स दे दे। तो अगर ऐसा आंसर देना है तो ये तुमने जो डेफिनेशन दी है वो डेफिनेशन गलत नहीं है, बस उसको बोलने का या उसके लिखने का तरीका बदलो। और अगर आप बोलने का और लिखने का तरीका अच्छा रखते हो तो आपको एग्जामिनर देता है। देखो क्या होता है, जब आप एक जैसे आंसर्स लिखते हो तो एक जैसे आंसर्स लिखने में आपका जो एग्जामिनर होता है वो आपको क्या करता है, एवरेज मार्किंग करता है। लेकिन वहीं पे अगर 10 कॉपियों में से सबने एक जैसा लिखा है और एक कॉपी उसे ग्यारहवें नंबर की मिल गई जिसमें उसने थोड़ा सा अपनी मौलिकता को ध्यान में रखते हुए लिखा है, तो वहीं पे वो एवरेज मार्किंग छोड़कर उसको अच्छे मार्क्स दे देगा। तो डिपेंड्स ऑन यू, मार्क्स आप कितने उठा पाते हो ये आप पे डिपेंड करता है। आप कितनी उसकी साइकोलॉजिकली से खेल पाते हो, उसके दिमाग से खेल पाते हो, ये आप पे डिपेंड करता है। आप अपने मार्क्स खुद गेन करते हो और अपने मार्क्स खुद घटाते हो, उसमें ना एग्जामिनर का दोष होता ना पढ़ाने वाले का दोष होता है, क्योंकि वो तो वही पढ़ा रहा वही समझा रहा है जो आपका कॉन्सेप्ट बना सके। एग्जामिनर वही चेक कर रहा है जो उसे मिल रहा है, है ना, जो उसके सामने प्रेजेंट हो रहा है। अब आपके ऊपर है कि आप उसके दिमाग से खेलकर कैसा प्रेजेंट करते हो सामने वाले को, कैसे शब्द चुनते हो। तो अगर मैं अगर उसकी जगह होता तो मैं ये आंसर्स तो ठीक है, पर मैं इसी आंसर्स को दूसरे तरीके से लिखने की कोशिश करता और क्या लिखता, शून्य के साथ साथ प्राकृतिक संख्याओं का का समुच्चय, एक लाइन, शून्य के साथ प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय क्या कहलाया आपका, पूर्ण संख्या। अब मैंने ये डेफिनेशन क्यों लिखी, मैंने ये डेफिनेशन इसलिए लिखी क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी प्राकृतिक संख्याएँ हैं। मैंने पूर्ण संख्याएँ बनाने के लिए किसको जोड़ा, शून्य की खोज की और शून्य को जोड़ा, मतलब महत्व किसको दिया जाएगा, शून्य को दिया जाएगा। इसीलिए मैंने लिख दिया शून्य के साथ प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय क्या कहलाता है, पूर्ण संख्या कहलाता है। आगे लिखने की जरूरत ही नहीं है।
इतना ही लिख दो तो वो समझ जाएगा कि आपको पता है। अब समुच्चय क्या होता है? तो समुच्चय सेट होता है, संग्रह होता है। और मैथ में हम किसी भी चीज का जो संग्रह होता है उसे समुच्चय से डिफाइन करते हैं। इसीलिए यहाँ पर हमने मैथ वर्ड्स यूज किए, शब्दों का जो खेल रचा वो मैथ से रचा, जिससे सामने वाले को ये समझ में आए कि हमारे जो सामने बैठा, जिस व्यक्ति ने इस कॉपी को लिखा है या आंसर को लिखा है, उसे मैथ की समझ है, भले उसे मैथ कुछ भी ना आता हो, पर भले उसे मैथ बिल्कुल भी नहीं आता हो, पर उसने अपने आंसर्स में मैथ के कॉन्सेप्ट या मैथ के शब्दों का खेल रच दिया है, तो उसे सामने वाले को तो यही लगेगा ना कि जो जिसने कॉपी लिखी उसे मैथ अच्छे से आती है, क्योंकि वो तुमसे थोड़ी मिला है, तुम्हें थोड़ी पढ़ाया है उसने कि उसे पता होगा कि तुम्हें मैथ आती ही नहीं आती है। उसे तो यही पता है ना जो तुमने दिखा दिया उसके सामने। इसीलिए कहा जाता है कि सामने वाले की साइकोलॉजी से खेलो, प्रेजेंटेशन अच्छा रखो। प्रेजेंटेशन का मतलब ये नहीं है कि ड्राइंग बना दो, अच्छे से कलरफुल कर दो, ये नहीं। उस प्रेजेंटेशन में शब्दों का चयन बहुत महत्वपूर्ण होता है, और अगर आपने शब्दों का चयन बहुत अच्छे से किया है तो आप नंबर अच्छे गेन करोगे। तो शब्द से खेलना चाहिए, जहां जैसी जरूरत वहां वैसे शब्द, जहां जैसे सब्जेक्ट वहां वैसे शब्द, ऑटोमेटिक आपको नंबर्स मिलेंगे। क्योंकि वो आपको यही जानेगा अगर आपने उस सब्जेक्ट से रिलेटेड क्वेश्चंस में उन्हीं शब्दों का प्रयोग किया है जिनका प्रयोग उसमें ज्यादा होता है, तो वो वहां पर ये समझेगा कि हाँ सामने वाले को शब्दों का ज्ञान है, मतलब उसके ये पता है कि ये सब्जेक्ट क्या है, महारत है उसे, और उसी के हिसाब से नंबर देगा। और अगर दो चार में तुम्हें ऐसे शब्द मिल गए तो एक आध में तुम्हें शब्द याद भी नहीं आए, तुमने नॉर्मल भी लिख दिया, तब भी एग्जामिनर सोच लेगा कि चलो थोड़ा बहुत तो चलता है, दे लो नंबर इसको, क्योंकि दस में से एक गलती दो गलती तो सब माफ कर देते हैं, पर दस में दो अच्छाइयां और आठ गलतियों को कोई माफ नहीं करता है। ये फर्क होता है साइकोलॉजी। तो अब अगर इसको मैं प्रॉपर तरीके से लिखूं तो मैं क्या लिखूंगा क्वेश्चन को, देखो अब मैं इसी क्वेश्चन का आंसर लिखता हूं जो पूर्ण संख्या 2017 के मेंस में आया था। तो मैं क्या बोलूंगा, शून्य के साथ साथ प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय, शून्य के साथ प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय, पहली लाइन कंप्लीट। अगली लाइन पे आऊंगा, W से प्रदर्शित, डब्ल्यू से प्रदर्शित। तीसरी लाइन में लिखूंगा, समुच्चय बताऊंगा, तो क्या लिखूंगा, W equal to zero one two three and so on infinite. अब यहां पर यह समझो कि देखो शुरुआत तो मैंने जीरो से कर दी, शुरुआत जीरो से कर दी और डेफिनेशन भी मैंने जीरो से शुरू करी। समुच्चय ये होता है, मैंने डेफिनेशन में भी दे दिया, तो मैंने वही लिखा जो मैंने नोटेशन करना है। और जब मैं वही लिखूंगा जो मैं नोट, नोटेशन में दूंगा, प्रदर्शित करूंगा, है ना, तो सामने वाले को समझ में आएगा कि हाँ इसने जो लिखा है, जो समझा रहा है, वो चीजें इक्वल है। तो शब्दों को पकड़ना सीखो और ये आपका थ्री मार्कर कंप्लीट, आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे इससे। क्या हो गया, पूरे मार्क्स मिल जाएंगे और एक क्वेश्चन आपका रेडी हो गया। क्लियर? कोई डाउट यहां तक? यहां तक कोई डाउट नहीं है? क्वेश्चन का आंसर लिख लिया, पूरा लिख लिया ना? चलो अगले में आ जाओ। अब अब हम बात करते हैं पूर्ण संख्याओं की डेफिनेशन हो गई। अब हम बात करते हैं पूर्ण संख्याओं की विशेषताओं की। कौन कौन सी विशेषताएं पूर्ण संख्याओं में हो सकती हैं। चलो अब पूर्ण संख्याओं की विशेषता की बात करते हैं कि पूर्ण संख्याएं, क्योंकि क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है फाइव मार्कर्स में, पूर्ण संख्याओं की विशेषताएं या गुण, मैथ में इसे गुण कहते हैं, पूर्ण संख्याओं के गुण, properties of whole number, properties of whole number. आप पूर्ण संख्याओं के गुण पर बात करते हैं कि पूर्ण क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि पूर्ण संख्याओं के कोई तीन गुण बताइए, या पूर्ण संख्याओं के साहचर्य नियम का गुण बताइए, या पूर्ण संख्याओं में क्रम विनिमय नियम का गुण बताइए। क्या पूर्ण संख्याएं, या फिर इसको और घुमा सकता है कि पूर्ण संख्याओं के क्रम विनिमय क्रम विनिमय नियम को समझाइए। तो अब यहाँ पर हम नंबर्स के साथ खेलना शुरू करेंगे। अब हमारा काम क्या है, अभी तक हमने नंबर्स को समझा कि क्या होते हैं, अब हम यहाँ से नंबर्स के साथ खेलना शुरू करेंगे एक एक टाइप में। जैसे हमने पिछले क्लास, पिछले उसमें, पिछले प्राकृतिक संख्याओं में नंबर के साथ खेला, प्लस करके माइनस करके, और जब नंबर्स के साथ खेला तो हमने दो नई प्रॉपर्टीज को जन्म दिया प्राकृतिक संख्याओं के लिए। उसी तरीके से यहाँ पर भी हम खेलेंगे नंबर्स के साथ और प्रॉपर्टीज को जन्म देंगे। तो अगर हमारे पास होल नंबर की बात करो तो होल नंबर को हमने डिफाइन किया कि जो W है वो क्या है, zero one two three four five and so on infinite तक, यही है। तो इससे हमें समझ में पहला प्रॉपर्टीज क्या निकल कर आई, पहली प्रॉपर्टी ये है कि शून्य सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या, सॉरी सबसे छोटी पूर्ण संख्या, पहली प्रॉपर्टी निकल गई, है ना। यही ना समझ में आता है कि शून्य जो है सबसे बड़ी, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या। अब पूर्ण, सॉरी पूर्ण संख्या। अब अगला दूसरी प्रॉपर्टी जिस सेट को देखने के बाद समझ में आती है कि यहाँ से लेकर यहाँ तक प्राकृतिक संख्याएँ हैं, ये शून्य है, तो सभी प्राकृतिक संख्याएँ पूर्ण संख्याएँ हो सकती हैं, लेकिन सभी पूर्ण संख्याएँ प्राकृतिक संख्याएँ नहीं हो सकती हैं। लाइन समझ में आई? अगर मैं इसको हटा दूँ, देखो अगर इसको हटा दूँ तो वन से इनफाइनाइट तक तो पूर्ण संख्याएँ हैं, मतलब पूरी की पूरी प्राकृतिक संख्याएँ पूर्ण संख्याएँ हो सकती हैं। लेकिन अगर मैं जीरो को यहाँ पर जोड़ दूँ और जीरो को जोड़कर बात करूँ तो जीरो जुड़ जाने से क्या सभी प्राकृतिक संख्याएँ पूर्ण संख्याएँ होंगी? नहीं। क्यों नहीं होंगी? क्योंकि जीरो कभी भी प्राकृतिक संख्या नहीं होता, ये हम पिछले उस पर डिफाइन कर चुके हैं। तो अगली प्रॉपर्टीज क्या निकल के आती कि सभी प्राकृतिक संख्याएँ, सभी प्राकृतिक संख्याएँ पूर्ण संख्या हो सकती हैं, हो सकती हैं, लेकिन सभी पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या नहीं हो सकती हैं। नोट डाउन करते जाना, मैं इसे रब, रब भी करूँगा क्योंकि यहीं से मैं सारी प्रॉपर्टीज को डिफाइन करता चलूँगा। हो गई दोनों प्रॉपर्टी। ऑनलाइन वाले भी, ऑनलाइन में भी देख लेना, जो इसको वो करते जाना। अब आगे दो प्रॉपर्टीज हो गई, अगले प्रॉपर्टी की हम बात करते हैं।
प्रॉपर्टी नंबर थर्ड। अब हम ये जानते हैं कि योग और गुणनफल, डिवीजन और आपका व्यवकलन, चार प्रॉपर्टीज होती है जो नंबर्स के साथ लगाई जाती हैं, हमेशा से लगाते हैं। अब हम यहाँ पर उन्हीं चार प्रॉपर्टीज की बात करते हैं। तो चार प्रॉपर्टीज की बात करो, यदि एक एक पूर्ण संख्या है, दो एक पूर्ण संख्या है, तो इसको जोड़ने के बाद हमें क्या मिल रहा है? तीन मिल रहा है। यदि हम दस में और पंद्रह जोड़े तो हमें क्या मिल रहा है? पच्चीस मिल रहा है। मतलब कि दो पूर्ण संख्याओं को जोड़ने पर जो हमें रिजल्ट मिलता है वो भी एक पूर्ण संख्या होता है। तो तीसरी प्रॉपर्टी ये कहती है कि दो पूर्ण संख्याओं को जोड़ने पर पर हमें एक पूर्ण संख्या मिलती है। इसको अगर आंसर्स के फॉर्म में लिखोगे तो दो पूर्ण संख्याओं का योग एक पूर्ण संख्या है। मैंने बहुत आसान लैंग्वेज में लिख दिया है। अगर इसको आंसर्स फॉर्म में लिखना होता, यानी जो आपको पेपर में विशेषताएं अगर आ जाएं तो क्या बोलोगे? दो पूर्ण संख्याओं का योग योग एक पूर्ण संख्या है। अब दिमाग में आओगा कि सर आप तो जो बोल रहे हो तो ठीक है, है ना, पर ये तो हमें भी पता है कि दो पूर्ण संख्याएं जोड़ोगे तो पूर्ण संख्या आएंगी, तो पर ये आपको समझाने की या विशेषताओं में जोड़ने की क्या जरूरत पड़ गई। तो देखो, यदि मैं इसको घटाऊं, one minus two minus one मिलेगा, ये माइनस वन पूर्णांक है, पूर्ण संख्या थोड़ी है, मतलब पूर्ण संख्या। हाँ, तो ये एग्जाम्पल लिखोगे तो ये दो लिखी है ना ऊपर, दो पूर्ण संख्याएं जोड़ी आपने, W one plus W two, दोनों पूर्ण संख्याएं हो गई, उनको जोड़ने पे जो रिजल्ट मिला वो भी एक पूर्ण संख्या है। तो एग्जाम्पल ये दोगे, पर सभी पूर्ण संख्याएं प्राकृतिक संख्याएं भी तो होती हैं बेटा, सॉरी सभी प्राकृतिक संख्याएं पूर्ण संख्याएं भी तो होती हैं। अब अगर इसको आपको और डिफाइन करना है तो देखो इसके नीचे अगर आपको ये आ जाए कि अगर आपको क्वेश्चन ये बन जाए यहाँ पर, सभी पूर्ण संख्याओं का योग योग पूर्ण संख्या होता है, स्पष्ट कीजिए। फाइव मार्क में आ जाए, करो स्पष्ट इस नियम को। तो क्या करोगे? मैथ में किसी भी चीज को प्रूव करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, क्या करना होता है? एग्जाम्पल से खेलना होता है। हम क्या करेंगे, देखो हम समझाएँगे क्या, बिल्कुल एक पूर्ण संख्या W1 ले ली, दूसरी पूर्ण संख्या W2 ले ली और आंसर दे दिया कि तीसरी मिलेगी W3। अब यहाँ पे जीरो प्लस वन ले लो, वन आया पूर्ण संख्या। टेन प्लस ट्वेंटी ले लो, थर्टी आ गया है पूर्ण संख्या। तो वन पूर्ण संख्या, वन पूर्ण संख्या नहीं है, वन पूर्ण संख्या नहीं है,
ज़ीरो से लेके जितनी भी सब पूर्ण
सब पूर्ण संख्या है ना। तो जीरो, एक पूर्ण संख्या जीरो है, एक पूर्ण संख्या वन है। जब तक हमें दस नहीं पता था तब तक हम क्या करते, जब तक हमें जीरो नहीं पता था तो हम एक से नौ तक चलते थे, फिर हम ग्यारह से उन्नीस तक चलते थे, बीच का तो हम खा ही जाते थे, एक से नौ तक ही हम रह जाते थे। तो यही चीज थी। तो पर हमने जब जीरो लगा दिया तो ये भी तो एक पूर्ण संख्या बन गई। कितना हो गया, तीस। एग्जाम्पल समझा सकते हो। लेकिन अगर हमें इसको समझाना हो तो दो पूर्ण संख्याओं का व्यवकलन, आप समझो व्यवकलन की कहानी। ये तो योग तो समझ में आ गया, योग समझ में आने के बाद अब अगर मैं बोल दूं कि पूर्ण संख्याओं का व्यवकलन मतलब घटाना, पूर्ण संख्याओं का व्यवकलन शब्द यही यूज करोगे, पूर्ण संख्याओं का व्यवकलन, व्यवकलन मतलब क्या होता है, घटाना। तो पूर्ण संख्याओं का व्यवकलन कभी भी पूर्ण संख्या नहीं होता, नहीं होता। क्यों? W one minus W two equal to W three मिलेगा कि नहीं मिलेगा पता नहीं, रिजल्टेंट मान लो यहाँ पे आर। अब जीरो में से एक घटाओ माइनस वन पूर्णांक है, तीन में से दो घटाओ एक पूर्ण है, वन में से वन बाई टू घटाओ, क्या, पूर्ण संख्याओं का व्यवकलन कभी भी पूर्ण संख्या नहीं होता। क्यों नहीं होता? घटाना मतलब दो पूर्ण संख्याओं को यदि आप घटाते हो तो वो पूर्ण संख्या, उनके जो रिजल्ट आएगा घटाने के बाद वो रिजल्ट आपका कभी भी पूर्ण संख्या नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? अगर जीरो में से एक घटाते हो तो माइनस वन मिलता है, माइनस वन पूर्ण संख्या नहीं है, पूर्णांक है। कहाँ मिला हमें पूर्ण संख्या? तो क्या हर रिजल्ट के लिए मिलेगा? नहीं मिलेगा। इसीलिए ये आपका क्या होता है, नहीं होता है।
इसलिए तो विशेषताओं में वो योग लिखा है।
इसीलिए विशेषताओं में सिर्फ हमने योग लिखा है, व्यवकलन को नहीं काउंट किया। क्यों नहीं काउंट किया, उसका रीजन ये पूर्णांक के अंतर्गत आ जाएगा। और हम कभी भी पूर्ण संख्याओं का, और हमने योग की डेफिनेशन में क्या बोला, योग की विशेषता में क्या बोला कि पूर्ण संख्याओं का योग हमेशा एक पूर्ण संख्या ही होता है। और इसी से ये निष्कर्ष निकलता है कि पूर्ण संख्याओं का योग, पूर्ण संख्याओं का योग संवृत होता है, मतलब क्लोज्ड होता है। इसका मतलब ये है कि आपको हमेशा पूर्ण संख्याओं का योग पूर्ण संख्या ही मिलेगा, उससे बाहर नहीं जाएगा। मतलब पूर्ण संख्याओं का योग को ही हमने संवृत कर दिया इसके इस सेट के अंतर्गत, बांध दिया उसको। संवृत मतलब बांध देना, मतलब पूर्ण संख्याओं का योग ही हमें पूर्ण संख्या मिलेगा, हमने उसको बांध दिया इस सेट के अंदर। क्योंकि देखो वो एक प्लस दो तीन मिला, ये तीन भी इस सेट के अंदर है। दस प्लस पंद्रह पच्चीस मिला, ये भी इस सेट के अंदर है। तो मतलब हमने पूर्ण संख्याओं का जो रिजल्ट आ रहा था उसको हमने उस सेट के अंदर बांध दिया, संवृत कर दिया, क्लोज्ड कर दिया। और ये लाइन यहीं से निकल कर आती है, पूर्ण संख्याओं का योग संवृत होता है। क्यों संवृत होता है? क्योंकि वो उस सेट के अंतर्गत क्या हो गया है, बंध चुका है, उससे बाहर वो नहीं जा सकता, है ना। लेकिन यहाँ पर संवृत नहीं हो सकता क्योंकि माइनस वन आया और हमारा जो W का सेट होता है वो क्या होता है, zero one two three four. क्या इस सेट में माइनस आता है? नहीं आता, मतलब ये इस सेट से बाहर चला गया, माइनस वन आ रहा है मतलब उस सेट से, उस ग्रुप से बाहर जा रहा है ना, और जो उस ग्रुप से बाहर जा रहा है मतलब हम उसको बांध नहीं सकते, बांध नहीं सकते तो वो हट गया। तो ये चीज कॉन्सेप्ट समझ में आया कि क्यों हमने योग वाले को अपनी पूर्ण संख्याओं की विशेषता में रखा। ऐसे ही गुणनफल के लिए होगा। गुणनफल के लिए क्या हो जाएगा कि पूर्ण संख्याओं का, पूर्ण संख्याओं का गुणनफल पूर्ण संख्या होता है। क्यों? देखो W1 into W two equal to W, first पूर्ण संख्या, सेकंड पूर्ण संख्या, और जो रिजल्ट आया वो भी एक क्या है, पूर्ण संख्या। जैसे zero into one equal to zero पूर्ण संख्या, two into one equal to two पूर्ण संख्या, ten into fifteen equal to one fifty पूर्ण संख्या। और ये भी क्या है, क्लोज्ड संवृत, क्लोज्ड है, मतलब पूर्ण संख्याओं का गुणनफल, गुणनफल संवृत्त है, क्लोज्ड है। क्यों? क्योंकि जो रिजल्ट मिल रहे हैं वो रिजल्ट पूर्ण संख्याओं के सेट के अंतर्गत ही हैं, बधे हुए हैं उसके अंतर्गत, उससे बाहर नहीं जा रहे हैं। समझ में आया? ये चीज समझ में आ गई? क्लियर हो गया? कहीं डाउट तो नहीं है मन में? अब आगे ऑनलाइन वालों, ऑनलाइन वाले भी जो देख लाइव क्लास को रिकॉर्डेड में देखेंगे ना, वो क्लास को बढ़ा कर ना देखेंगे फास्ट फॉरवर्ड में, थोड़ा आराम से समझेंगे, नहीं तो डब्बा गुल हो जाएगा फिर। अब यहीं पे हम बात करते हैं भाग की, डिवीजन की, विभाजन की। मैथ में विभाजन कहलाता है भाग की। अब भाग के लिए क्या पूर्ण संख्या होंगी, मतलब पहली पूर्ण संख्या को दूसरी पूर्ण संख्या से घटाओ तो क्या पूर्ण संख्या मिलेगा? इसको हम रिजल्टेंट मानते हैं, पूर्ण संख्या नहीं मानते, रिजल्टेंट मानते। अब बताओ क्या होगा ऐसा? होगा ऐसा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? जीरो में से एक घटा, एक डिवाइड करोगे जीरो आएगा, पर वन से जीरो को डिवाइड करोगे इनफाइनाइट आएगा। इनफाइनाइट, हम अनंत तक जाते हैं पर हम अनंत को कभी भी पूर्ण संख्याएं नहीं मानते, मतलब हम अपरिभाषित कर रहे हैं, और जब हम चीजों को अपरिभाषित कर रहे हैं तो उस अपरिभाषित में हम विभाजन के नियम को तो ला ही नहीं सकते। मतलब पूर्ण संख्याओं के साथ सिर्फ योग और गुणनफल का ही नियम लगता है और कोई नियम नहीं लगता। भाग और विभाजन, सॉरी विभाजन और व्यवकलन तो आपके पूरे हट ही गए, साइड में फेंक दोनों उठा के। सिर्फ किसकी बात करोगे? योग और गुणनफल की, कि पूर्ण संख्याओं का योग या पूर्ण संख्याओं का जो गुणनफल है वो आपका क्या होगा? पूर्ण संख्या होगा। हम्म, पीछे घटने के लिए नहीं हो सकता, आगे बढ़ने के लिए हो सकता। इसका रीजन और दे दूं, विभाजन वाला रीजन और दे दूं। देखो eight divide by four equal to क्या आया? टू, पूर्ण संख्या। लेकिन five divide by seven equal to five by seven परिमेय संख्या। समझ में आ गया? मतलब पूर्ण संख्या कहाँ हुई? परिमेय संख्या हुई ना। और परिमेय संख्या हुई मतलब विभाजन के लिए भी पूर्ण संख्या वाला नियम नहीं लगेगा कि सभी पूर्ण संख्याओं का विभाजन पूर्ण संख्या होगा, ये तो अपन गलत कह रहे हैं, क्योंकि हम क्या पा रहे हैं रिजल्ट में तो हम परिमेय संख्या पा रहे हैं, और परिमेय संख्या तो अपने आप में एक अलग चीज है। तो जहां से संख्याओं का, जब हम किसी भी काम को करें और उसका रिजल्ट हमें कुछ और मिले तो हम उस काम को उससे हटा देते हैं, वही चीज यहाँ पे भी कर रहे हैं कि हम पूर्ण संख्याओं को जोड़ रहे हैं या घटा रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं, तो वो क्या होगा कि उससे क्या हो रहा है, जो हमें रिजल्ट मिल रहा है, अगर वो रिजल्ट दूसरा मिल रहा है तो उसको हम क्या मानेंगे, हटा ही दो, फिर उसको जरूरत ही नहीं है अपने को उस विशेषताओं में रखने का। तो ये होता है। अब यहीं से आपका जन्म लेता है शून्य द्वारा विभाजन, शून्य द्वारा विभाजन। और विभाजन का नियम हमने क्या बोला कि विभाजन क्या कहलाता है, विभाजन आपका कहलाता है कि जब हम किसी संख्या से विभाजित करते हैं किसी अन्य संख्या को, तो हम क्या करते हैं, माइनस करते हैं, क्रमशः माइनस करते हैं, क्रमिक, क्रमिक व्यवकलन कहलाता है। विभाजन क्या है, अगर आप विभाजन की डेफिनेशन देते हो, विभाजन की डेफिनेशन दोगे, विभाजन की परिभाषा दोगे, तो विभाजन की परिभाषा क्या है, दी गई संख्या का, संख्या का अन्य संख्या से, से क्रमिक व्यवकलन क्या कहलाता है, विभाजन कहलाता है। क्या हो गया, विभाजन की परिभाषा क्या हो गई, दी गई संख्या का अन्य संख्या से क्रमिक व्यवकलन क्या कहलाता है आपका, विभाजन कहलाता है। आप क्रमिक व्यवकलन है, जैसे उदाहरण के लिए मैंने आपको एक उदाहरण दिया था कि 8 डिवाइड बाई 4 इक्वल टू होता है 2, बट इसको अगर सॉल्व करना चाहो तो 8 में से 4 घटाओगे 4 पहली बार जाएगा, और माइनस फोर में से 4 घटाओगे तो 0 होगा, दूसरी बार गया, तो कितनी बार गया, 2 टाइम्स डिवाइड किया आपने, 2 टाइम्स घटाया, और ये जो 2 टाइम्स आप सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, यही 2 टाइम्स आपका क्या बन गया, आपका विभाजन बन गया, भाज्य बन गया। और क्रमिक विभाजन पे अवकलन जब तक शून्य ना हो जाए, कब तक करोगे, जब तक कि वह शून्य ना हो जाए। और शून्य हो जाने के लिए जब तक चलोगे, जितनी बार आप उसको डिवाइड करते जाओगे उतने टाइम्स उसको जोड़ते ऐड करते जाओगे। तो कितने टाइम गया, 2 टाइम, इसीलिए हम बोलते हैं ए फोर टू जा एट, इसीलिए हम क्या बोलते हैं, फोर टू जा एट। आपके मैथ में हर चीज भाग और जोड़ से ही, ए, सॉरी जोड़ और घटाने से ही बनी है, चाहे वो गुणा हो चाहे वो भाग हो। गुणा में हम क्या करते हैं, गुणे की डेफिनेशन अगर हमें देनी हो तो गुणन की डेफिनेशन क्या होगी, किसी भी संख्या से उस संख्या का क्रमिक जोड़ जब तक कि वो संख्या पूर्ण ना हो, जोड़ते जाओ बढ़ती जाएगी, कभी एंड नहीं होगा। और विभाजन में क्या हो जाएगा, एंड हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अब वही चीज है कि अब अगर इसी डेफिनेशन को हम यूज करें और ये बोलें कि शून्य से विभाजन, इसी संख्या को हम ऐड करें और हम बोले शून्य से विभाजन तो शून्य से विभाजन का मतलब क्या हो गया कि हम एक को किससे डिवाइड कर रहे हैं? शून्य से डिवाइड कर रहे हैं। और अगर हम विभाजन की डेफिनेशन देखते हैं तो एक में से ज़ीरो को घटाओगे तो क्या मिलेगा? एक। फिर ज़ीरो को घटाओगे फिर क्या मिलेगा? एक। पहले टाइम भी, सेकंड टाइम भी, थर्ड टाइम भी, और ये क्रमशः चलता जाएगा इनफाइनाइट टाइम तक। इसीलिए किसी भी संख्या से शून्य शून्य से विभाजन अपरिभाषित होता है। इसी वजह से किसी भी संख्या से शून्य से विभाजन अपरिभाषित होता है। तो कृपया करके ये दोनों चीजें आप नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि शून्य से विभाजन अपरिभाषित होता है, स्पष्ट कीजिए। क्वेश्चन आपका यहीं से बनेगा, शून्य से विभाजन अपरिभाषित होता है, स्पष्ट कीजिए। फाइव मार्क्स या टू मार्क्स, थ्री मार्क्स। ये क्वेश्चंस नोट डाउन करते जाना नोट्स पे, ये क्वेश्चंस आपके मेन में है, तो ये पूरा नोट डाउन कर लो। ये क्वेश्चन नोट डाउन करना, इसको मैं अभी इसका आंसर्स भी बताता हूँ कि कैसे डिफाइन करोगे इसको। फाइव मार्क्स पे इसको बताता हूँ, फाइव मार्कर में कैसे डिफाइन करोगे इसको। हम्म ना इतना छोड़ दो, उसके बाद नीचे से बाकी चीजें डिफाइन कर लो, इसको मैं समझाता हूँ, आंसर देता हूँ इसका, फिर इस क्लास को खत्म करते हैं।
हो गया? लिख लो आराम से, आप लोग भी लिख लो ऑनलाइन में भी। मैं साइड हो जाता हूँ। एक एक कॉन्सेप्ट, एक एक थ्योरी को लिखते जाना, क्योंकि बाद में ये थ्योरी मेरे दिमाग में रहेगी कि नहीं रहेगी मुझे नहीं पता, बाद में पूछोगे तो मैं नहीं बता सकता, क्योंकि मैंने जितनी किताबें पढ़ी है ना वो एक ही समय पे याद आती है जब मैं क्लास में खड़ा होता हूँ, बाकी समय किताबें दिमाग पे नहीं आती है। हो गया? अब बात करते हैं इस क्वेश्चन की, जो क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन क्या था? शून्य को शून्य से विभाजन अपरिभाषित है, है स्पष्ट कीजिए। किस पे था ये? फाइव मार्कर में। अब इसको आप परिभाषित करोगे तो क्या बोलोगे? शून्य से विभाजन, तो शून्य से विभाजन आप परिभाषित है, मतलब ए अपॉन में डिवाइड इक्वल टू हमें क्या डिफाइन करना है, ए अपॉन में डिवाइड। तो आप सीधा सीधा ले लो उदाहरण या आंसर्स को इस तरीके से लिखो, माना ए वन अपॉन में जीरो इक्वल टू विभाजित हो गया। अब वन अपॉन में जीरो है तो वन, फिर लिख दो यहाँ पर ब्रैकेट में लिख दो विभाजन का अर्थ क्रमिक व्यवकलन तब तक जब तक शून्य ना हो जाए, शून्य ना हो जाए, लिख दिया। और इसके रूल को अपन लिखाओगे तो वन माइनस जीरो वन गया, ये माइनस जीरो वन गया two times minus zero one गया, मतलब ये क्रम इनफाइनाइट टाइम तक चलेगा, ये भी चीजें इनफाइनाइट टाइम तक चलेंगी, मतलब दैट्स प्रूफ, इससे सिद्ध है कि शून्य से विभाजन अपरिभाषित।
इस इनफाइनाइट से, है ना। और निष्कर्ष क्या निकल कर आएगा, तो अब तुम्हें देखो, तुमने समझा दिया, तुमने सिद्ध भी, तुमने क्यों लगाया, ये रूल क्यों लगाया, उसकी तुमने ये वजह बताई। एग्जामिनर को नहीं पता कि तुमने ये क्यों किया, उसकी वजह तुमने यहाँ दी, तो उससे तुम्हारा रिजल्ट क्या निकला, उस वजह से तुम्हारा कारण का परिणाम क्या निकला, ये निकला। अब इस परिणाम को जब तुम निष्कर्ष दोगे तो क्या बोलोगे, ए अपॉन में जीरो इक्वल टू अपरिभाषित, जहां ए इक्वल टू पूर्ण संख्या और शून्य, इसको बोल दो शून्य। ये तुम्हारा हो गया निष्कर्ष। और जब तुम इतना निष्कर्ष लास्ट में दे दोगे तो वो तुम्हारी इस कहानी को नहीं पढ़ेगा, एक पॉइंट ये देखेगा, एक पॉइंट ये देखेगा, एक पॉइंट ये देखेगा, फाइव मार्क्स दे देगा। उसे नहीं मतलब कि तुमने और बीच में क्या एग्जाम्पल दिया। तुम यहाँ पे एक ले सकते हो, दो ले सकते हो, तीन ले सकते हो, कुछ भी ले लो, पर पेपर में वो तुम्हारे इन तीन पॉइंट्स को ही नोट करेगा और इन तीन पॉइंट से ही तुम्हें मार्क्स देगा, क्योंकि सामने तो तुम्हें यही तीन पॉइंट्स रखने हैं। पर इस तीन पॉइंट्स को भी तुम्हें ऐसे रखना है जिससे कि तुम्हारी चीजें वैलिड दिखें पेपर में। क्लियर हो गया? तो ये जो था ये आपका फाइव मार्क्स था कि शून्य से परिभाषित क्या होते हैं। तो आज भी अपन ने चार या पांच क्वेश्चंस देखे मेंस के अकॉर्डिंग, है ना। तो इसके बाद की जो भी नियम है, अभी पूर्ण संख्याएं कंप्लीट नहीं है, पूर्ण संख्याओं के और भी कई सारे गुण हैं, उन गुणों को और अन्य संख्याओं को अपन नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। आज की क्लास में इतना ही। Thank you.